Welcome guys guys आप देख रहे हैं अपना A K R update channel. Guys I hope कि आप सारे अच्छे होंगे। तो गाइस एक न्यू अपडेट मैं लेके आया हूँ। ये न्यू अपडेट जो है बड़ा ज़रूरी भी है। जो पार्टिकुलर नए साल में जो लगने वाले ग्रहण हैं उन पर है। तो गाइस आप जल्दी से मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दो, जिससे कि कोई भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तो इसके बारे में आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन हो जाए। तो गाइस हम बिना टाइम गवाए स्टार्ट करते हैं, जो मैं अभी नया अपडेट लेके आया हूँ। तो गाइस अब बात करें हम अगर अपने नए अपडेट की, तो उसमें मैं आपको बता दूँ जो न्यू ईयर आने वाला है, ठीक है। मैं एडवांस में सभी को न्यू ईयर के लिए विशेज़ कर रहा हूँ, गुड विशेज़ कर रहा हूँ। तो जो न्यू अपडेट है इसमें मैं बता दूँ आपको गाइस 2021 है, इसमें फोर Eclipses लगेंगे। कितने लगेंगे? इसमें फोर Eclipse होंगे, मीन्स कि चार ग्रहण लगेंगे। उन चार ग्रहण में से जो दो ग्रहण हैं वो India में ही विजुअल होंगे, मीन्स कि India में वो हम देख सकते हैं उन दो ग्रहों को चार में से। तो गाइस हम स्टार्ट करते हैं आगे। तो गाइस एक न्यूज़ अपडेट के मुताबिक जो एक न्यूज़ सोर्सेज से हमें पता चला है कि जो फोर Eclipses हैं 2020 में वन में लगेंगे और दो जो हैं वो India में विजुअल होंगे। मीन पूरे वर्ल्ड में चार Eclipse लगेंगे, चार ग्रहण लगेंगे और उनमें से दो जो है वो India में विजुअल होंगे। बात करें अगर तो Indore there will be four eclipse in 2021 including, इनमें से वन टोटल Solar Eclipse होगा और वन टोटल lunar Eclipse होगा। मीन्स कि इसमें क्या होंगे कि जो चार Eclipse लगने हैं उनमें से एक टोटल एक पूरी तरह से Solar Eclipse होगा, ठीक है, और एक टोटल lunar Eclipse होगा। But only two will be visible, लेकिन उनमें से केवल दो ही दिखेंगे। कहाँ से? India से, ठीक है। दिखेंगे कहाँ? वो केवल दो ही दिखेंगे India से। Ujjain based Jiwaji observatory superintendent doctor Rajendra Prakash Gupta ने जे आज बात बोली है। वो बोल रहे हैं, उन्होंने पीटीआई न्यूज़ से बोला है कि जो फर्स्ट ऑफ these event, ये जो सबसे पहले ये जो इवेंट है ये देखे जाएंगे कब? मई 26, मीन्स कि सबसे पहले ये देखा जाएगा ये इवेंट 26 मई को। And will be seen in, ये कहाँ देखा जाएगा? वेस्ट बंगाल जो हमारी स्टेट है उनके कुछ पार्ट्स में, कोस्टल जो पार्ट है उड़ीसा का, और जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं वहाँ पर नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट सभी में, लेकिन केवल सिक्किम को छोड़ के बाकी स्टेट में देखा जाएगा। As the moon is visible earlier in these places, और जहाँ पे जो मून है, जो ग्रहण वाला है, जो पहले ही दिखना स्टार्ट हो जाएगा। And these places than other parts, in places के बाद, इन जगहों के बाद बाकी वाले पार्ट में देखा जाएगा।
आगे अगर बात करें the earth will cover the moon, जहाँ पे जो अर्थ है ये कवर करेगी मून को कितना, 101.6% ड्यूरिंग ये जो इस तरीके का जो एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट ये जो ग्रहण लगेगा जहाँ पे जो अर्थ है ये मून को कितने परसेंट कवर करेगी, 101.6% कवर करेगी। ही सेड, ये किसने बोला है, ये जो डॉक्टर राजेंद्र प्रकाश गुप्त जो थे उन्होंने बोला था। इसके बाद अगर हम बात करें ए टोटल lunar Eclipse, और हो गया पहले Solar Eclipse, अब बात करें टोटल lunar Eclipse, ये दिखाई देगा, अकर्स होगा व्हेन द अर्थ कम, ये कब होता है, जब अर्थ जो है between the sun and moon, जब ज़मीन जो है वो चांद और उसके सूर्य के बीच में आती है तब। इसके बाद आगे बात करें, मिस्टर गुप्त ने ये बोला है कि जो एनुलर Solar Eclipse है ये कब लगेगा, जून टेन को। कब, जून टेन को। मैं दोबारा बता दूं, मिस्टर गुप्त ने बोला है कि जो एनुलर Solar Eclipse है ये लगेगा जून टेन को, और ये नहीं दिखेगा, ये India में नहीं दिखेगा। और ये जो इवेंट है इस इवेंट में जो मून है will come, ये जो चांद है ये किनके बीच में आएगा, सन और सूर्य और अर्थ के बीच में। इससे क्या होगा, जो सन है वो कवर हो जाएगा कितने परसेंट, 94.3% कवर हो जाएगा, और ये दिखेगा बिल्कुल एक रिंग ऑफ फायर की तरह, ठीक है, एक ऐसा एक fire ring of fire means कि एक गोलाकार सर्कल टाइप की जो एक किसी चीज़ को हम फायर लगाते हैं उसके अकॉर्डिंग ये दिखेगा। इसके अलावा आगे बात करें, ही सेड जब पार्शियल जो थोड़ा सा पार्ट जो lunar Eclipse का ये दिखाई देगा कब, नवंबर नाइनटीन को, मीन्स उन्नीस नवंबर को। एंड कैन बी सीन, और ये कहाँ पे दिखेगा, फ्रॉम अरुणाचल प्रदेश और जो कुछ पार्ट है असम के वहाँ पे, लेकिन वेरी शॉर्ट पीरियड, थोड़े से समय के लिए, ठीक है। At the peak of this event, जब ये इवेंट जो है मीन्स लगा हुआ होगा, ज़्यादा टाइम हो गया होगा इसको लगे हुए, तब कम से कम 97.9% जो मून है वो दिखेगा, जिसको कवर किया होगा किसको, किसने, अर्थ की शेडो में। मैं दोबारा बता दूं, जब ये इवेंट हो जाए मीन्स कि ये ग्रहण लगे लगा होगा उस समय जो मून है वो उसको कवर करेगी अर्थ की शेडो, ठीक है, will be seen covered by the earth shadow. जो टोटल Solar Eclipse है वो दिसंबर फोर को लगेगा, जो लास्ट ऑफ कब, 2021 के लास्ट मंथ में लगेगा। And will however not be visible, लेकिन ये भी India से दिखाई नहीं दे, देगा, ठीक है। This year there will two solar and four lunar eclipse. इस साल जो है तो कितने हुए थे, अगर हम 2020 की बात करें, दो सोलर और चार lunar Eclipse हुए थे। लेकिन जो आने वाला न्यू ईयर 2021 उसमें कितने हैं, उसमें फोर Eclipse होंगे और उनमें से दो जो है वो केवल India में विजिबल होंगे। तो गाइस ये थी जो मेन ग्रहण के रिगार्डिंग जो बात थी जो मैं आपको बताना चाहता था।
गाइस, आप मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो। अगर आपको कुछ पूछना है, कोई क्वेरी है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। Thank you guys.